Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical Lecture. Guys रुको, इस वीडियो को पूरा देखना। इसमें मैंने Hospital की सारी मशीनें को डिस्क्राइब किया है, एक एक इंस्ट्रूमेंटेशन क्लियर किया है, इसमें मैंने सारी चीज़ें डिस्कस की है। और मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो एंड तक आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। मेरे चैनल में एक बार जाके देख लो, वहाँ पे आपको बहुत सारे Medical से related information with lecture wise topic मिल जाएगी। जरूरी नहीं आप किसी Medical फील्ड से हो, आपके लिए सारी चीज़ें डली हुई है। स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले जो हमको डिस्कस करना है गाइस, सबसे पहले जो हमारा इंस्ट्रूमेंट आता है वो होता है हमारी Ventilator machine. Ventilator machine क्या होती है? ये हमारे आईसीयू के अंदर होती है, ठीक है। ये मैकेनिकल वेंटिलेशन मरीज को देता है। मैकेनिकल वेंटिलेशन का क्या मतलब होता है? यानी कि मरीज को सांस प्रदान करता है या रेस्पिरेशन करवाता है। देखिए, Ventilator is a machine which is used to giving mechanical ventilator for breathing to the patient. Ventilator एक ऐसा उपकरण होता है जिसमें, जिसकी सहायता से मरीज को सांस लेने के लिए मैकेनिकल Ventilator दिया जाता है, ठीक है। मैकेनिकल Ventilator उसको देते हैं हम लोग, मैकेनिकल वेंटिलेशन देते हैं। मैकेनिकल का मतलब होता है जो पार्ट्स, जो मशीनें धातुओं की बनी हो, मैकेनिकल प्रोसेस से बनाई गई उन्हें। तो ये क्या करता है, मैकेनि-, मैकेनिकल वेंटिलेशन देता है, जिससे मरीज के ब्रीथिंग कर पाता है, सांस ले पाता है। आईसीयू में होती है ये, अनकॉन्शियस जो पेशेंट होते हैं, बेहोश पेशेंट रहते हैं, उन मरीजों के लिए यूज़ की जाती है। It is use in those patient who is not able to respiration. इस मशीन का उपयोग उन मरीजों के लिए किया जाता है जो कि खुद से श्वसन करने में, खुद से सांस लेने में वो सक्षम नहीं होते, ठीक है। इतना पॉइंट क्लियर हुआ कि जो पेशेंट खुद से सांस नहीं ले सकते, खुद से रेस्पिरेशन नहीं कर सकते, ऐसे मरीजों में हम लोग जिस मशीन का उपयोग करते होती है Ventilator machine कुछ इस तरह की दिखाई देती है। इसका स्ट्रक्चर अलग-अलग हो सकता है, ठीक है, अलग-अलग प्रकार की आती है Ventilator. क्लियर है? इसका एक आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं नेक्स्ट मशीन के ऊपर बढ़ता हूँ। जल्दी से आप लोग गाइस स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। नेक्स्ट जो हमारी, अ, मशीन आती है वो होती है वो Portable ventilator. अब ये पोर्टेबल का क्या मतलब है गाइस? देखो सिंपल मतलब है, पोर्टेबल का मतलब होता है जिसको हम पोर्ट कर सके, एक जगह से दूसरी जगह आसानी से कैरी किया। छोटी साइज़ का होता है, इस तरह का आपको दिख रहा है। ये ज़्यादातर होम केयर वगैरह में बड़े-बड़े जो घर रहते हैं उनके जो घरों में जो Ventilator होते हैं घर पे ही लगा देते हैं। जैसे कोई पेशेंट है, ठीक है, उसकी एंड स्टेज चल रही हो बट उसे Ventilator की ज़रूरत है, तो उसको Hospital में एडमिट करेगा तो बहुत ज़्यादा उसको कॉस्टली पड़ेगा वो, तो वो महीने दो महीने तीन तीन महीने चार चार महीने तक लोग Ventilator पर रहते हैं, तो उनको Ventilator घर पर ही फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये Portable ventilator होता है, छोटी साइज़ का Ventilator होता है। देखिए, it is a portable ventilator which can easily carry, या पोर्टल वेंटि-, Portable ventilator होता है जो कि आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है।
This ventilator can use long term respiration support. इस Ventilator को लंबे समय तक इस्तेमाल किया जा सकता है। देखो रेस्पिरेटरी सपोर्ट, सांस लेने में मदद देना, ठीक है, सांस लेने में मदद कौन करता है? Ventilator करता है। तो लंबे समय तक यदि किसी को यूज़ करना है, यदि कोई पेशेंट एडमिटेड है, उसको यदि लंबे समय तक वो चीज़ चाहिए तो उसको लंबे समय तक यूज़ करने के लिए उसको Portable ventilator की ज़रूरत लगती है। और Hospital में बड़े-बड़े Ventilator होते हैं, वो शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए यूज़ करते हैं, और लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए यदि यूज़ करना हो तो हम लोग Portable ventilator का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ इस तरह का दिखाई देता है। जल्दी से एक आप Portable ventilator का स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप लोग बाद में पढ़ सको इसको। नेक्स्ट में बढ़ता हूँ मैं Defibrillator. देखो गाइस, Defibrillator क्या होता है, आपने देखा है जो किसी कोई पेशेंट मर जाता है, आपने देखा हो डेथ हो जाती है, डेथ होते से ही आपको दे, देखा उसको झटके शॉक दिए जाते हैं दो हाथ से पकड़कर। आपने बहुत सारी मूवी और सीरीज वगैरह में देखा होगा ये चीज़ों को। वही, वो इंस्ट्रूमेंट है ये, इसको बोलते हैं हम लोग Defibrillator. देखो अब जरा थोड़ा सा, Defibrillator deliver electric current to the heart in emergency. ये बोलना चाहता है आपातकालीन स्थिति में Defibrillator हृदय को इलेक्ट्रिक करंट प्रदान, करंट प्रदान करता है जिससे वह पुनः क्रिया करने लगे। क्या हुआ, किसी का हार्ट बीट एकदम बंद हो गया, ठीक है, चाहे वो Hospital में एडमिट हो, चाहे उसको शॉक लग गया हो, चाहे वो पानी में डूब गया हो, या बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं जिसकी वजह से पेशेंट के हार्ट बीट एकदम बंद हो सकती है। आपने देखा पेशेंट के हार्ट बीट एकदम रुक गई, तुरंत Defibrillator उठाओ, उसको लगा के जस्ट उसको चेस्ट के ऊपर लगाया जाता है। जिसे हम लोग चेस्ट के ऊपर टच करते हैं तो वो जो Defibrillator है वो इलेक्ट्रिक करंट को जनरेट करता है, और वो इलेक्ट्रिक करंट कहाँ तक जाएंगे, वो इलेक्ट्रिक करंट तक जाते हैं हार्ट तक, और हार्ट को वो इलेक्ट्रिक करंट देता है, जिससे क्या होता है आपका जो हार्ट है फिर से पुनः क्रिया करने लगता है ना, धड़कने लगता है, ठीक है। ज़्यादातर नहीं होता, एक बार हार्ट की धड़कन बंद हो जाने के बाद नहीं होता, बाकी फिर भी कुछ पेशेंट होते हैं जो कि अगेन री उसका हार्ट पंप करने लग जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा defibrillator use during the sorry cardiac dysrhythmia. Dysrhythmia होता है जब हृदय अपनी धड़कन को खो दे, उस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं डिसरिदमिया, ठीक है। जब अपना हार्ट है अपनी धड़कन को खोने लगे, उस अवस्था को डिसरिदमिया के नाम से जाना गया। जब हृदय अपनी धड़कन खोने लगे तब उसे डिसरिदमिया कहते। कुछ इस तरह का होता है ये डिवाइस, ठीक है, Defibrillator कहते हैं। इसमें दोनों तरफ इलेक्ट्रिक करंट देने के लिए रखे गए हैं। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो हमारा आता है इमरजेंसी कार्ट या इमरजेंसी कार्ट या इमरजेंसी ट्रॉली भी इसे कहते हैं, ठीक है। अब इमरजेंसी क्यों कह रहे हैं गाइस, ये क्या होता है, कभी-कभी कोई पेशेंट आया, ठीक है, कोई इमरजेंसी एक्सीडेंटल केसेस आ गए, या फिर कोई हार्ट अटैक वाला पेशेंट आ गया, या फिर कोई स्नेक बाइट वाला पेशेंट आ गया, ये सब कौन से केसेस है गए? सारे इमरजेंसी केसेस है, ठीक है। जब भी कोई इमरजेंसी केसेस आते हैं तो हमको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत लगती है, ठीक है। इमरजेंसी इंजेक्शन लग गया है, या फिर स्नेक बाइट का अपन को एंटीडोट लग गया, उसके अलावा हमको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत लगती है इमरजेंसी में। इमरजेंसी इंजेक्शन हो गए, हार्ट अटैक का पेशेंट आया तो हमको इमरजेंसी इंजेक्शन चाहिए। तो इमरजेंसी चीज़ों को हम लोग अलग अलग Medical से तुरंत लेने तो जाएंगे नहीं ना, ठीक है, Medical से तो कोई लेने जाएगा नहीं। तो इस तरह से Hospital में एक Medical ट्रॉली होती है, इसमें जितने भी इमरजेंसी equipment होते हैं, जिसने जितने भी इसमें इमरजेंसी मेडिसिन होती है, इमरजेंसी मेडिसिन, इंजेक्शन वगैरह सारी चीज़ें इसमें रखी जाती है, ठीक है। देख लो जरा, it is a trolley which is present in which present all emergency medicine and equipment, ठीक है। आपातकालीन जितने भी मेडिसिन होती है, इंस्ट्रूमेंट होते हैं, सारी चीज़ें इसमें उपस्थित रहती है। एक ट्रॉली होती है जिसमें इमरजेंसी दवाइयाँ और इमरजेंसी equipment को रखा जाता है। कुछ इस तरह की ट्रॉली होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये याद रखना। इसका नाम होता है इमरजेंसी कार्ट या इमरजेंसी ट्रॉली कहा जाता है। जल्दी से आप लोग एक इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारी आती है डायलिसिस मशीन। सब लोग जानते हो डायलिसिस क्या होता है। जब हमारी किडनी प्रॉपर डिसफंक्शन करने लगे, डिसफंक्शनिंग करने लगे, रीनल फेलियर हो जाए, किडनी डैमेज हो जाए, ठीक है, तो उस कंडीशन में हमारे ब्लड को फिल्टर करने के लिए बाहर से आर्टिफिशियल किडनी की ज़रूरत होती है। इसे हम लोग डायलिसिस कहते हैं, यानी कि रक्त को, यानी कि हमारे ब्लड को फिल्टर करने की प्रक्रिया ही डायलिसिस कहलाती है। एक मशीन होती है कुछ इस तरह की, इसमें आर्टिफिशियल फिल्टर होते हैं जो कि हमारे ब्लड को साफ करते हैं और फिर से हमारे ब्लड में वापस डाल देते हैं। It is use in renal failure और रीनल डिस और रीनल डिसफंक्शनिंग पेशेंट, ठीक है। ये जब म, जब मशीन, यह मशीन उन मरीजों के लिए होती है जिनका किडनी ठीक प्रकार से कार्य नहीं करती, डिसफंक्शनिंग करने लगती है और डिसफंक्शनिंग के अलावा उनको रीनल फेलियर हो जाता है, उस अवस्था में, उस कंडीशन में हम लोग इस मशीन का इस्तेमाल करते हैं। गाइस जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको कहीं ना कहीं इमेज बॉक्स क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट जो हमारा आता है guys, it is filter a blood remove a waste material from blood, ठीक है। वही सेम बात है कि जो ये हमारे ब्लड को निकालती है, ब्लड को फिल्टर करती है, फिर से मरीज के अंदर चढ़ा देती है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है हमारा Bed side pulse oximetry, ठीक है। Bed side pulse oximetry क्या होता है? It is use for detection of pulse and oxygen saturation. हमारी पल्स यानी कि धड़कन और ऑक्सीजन का सेचुरेशन लेवल देखने के लिए पता इसका इस्तेमाल करते हैं। इस मशीन का इस्तेमाल ऑक्सीजन एवं धड़कन का सेचुरेशन देखने के लिए किया जाता है। सेचुरेशन का मतलब उसका लेवल, ठीक है। देख सकते हो आप यहाँ पे S P O two show करता है इस तरह का, सॉरी बैक हो गया ये। Bed side pulse oximetry, ज़्यादातर ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये होम केयर में भी यूज़ होता है, होम केयर इंस्ट्रूमेंट होता है, Hospital में भी इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके सहायता से हम S P O two continuously अगर देखना हो तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा आता है Infusion pump. अब ये Infusion pump क्या होता है, कभी-कभी आपने देखा होगा Hospital में मरीज होता है, ठीक है, उस मरीज को क्या होता है कंटिन्यूसली बहुत पेन रहता है, पेन ठीक होता ही नहीं है, तो उसको हम लोग पेन किलर का इन्फ्यूज़न देते हैं, ठीक है, डायनेपार भी इन्फ्यूज़न में चलाते हैं, ठीक है, और भी उसको और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो इन्फ्यूज़न में उसको देना। इन्फ्यूज़न का मतलब होता है धीरे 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 थोड़ा थोड़ा देना, उसमें फिक्स किया जाता है। ये इस तरह की मशीन होती है, इसमें हमको फिक्स करना रहता है कि एक मिनट में कितनी दवाई जानी चाहिए मरीज को, एक मिनट में कितना फ्लूइड जाना चाहिए। अब अगर मैं आपसे बात करूँ नॉर्मल आईवी की, जो बोतलें होती है, अब हमने वो बोतल टांग दी, अब उस बोतल में क्या आप ये फिक्स कर सकते हो कि 10 मिनट के अंदर आपको इतना फ्लूइड दे सकते हो, 500 एम एल देना है या 10 एम एल देना है या 5 एम एल देना है, ऐसा फिक्स नहीं रहता है गाइस, ठीक है। तो उसको एक्यूरेटली फिक्स करने के लिए हम लोग Infusion pump का यूज़ करते हैं, Infusion pump machine का यूज़। इसमें क्या होता है गाइस, ये यहाँ से आपको ये बाहर निकलता है, इसके अंदर जो आईवी सेट है उसको फिक्स कर दिया जाता है नली को। अब वो नली दबती है, अब वो कितनी दबनी है इसमें सेट कर दो कि आपको एक मिनट के अंदर इतना देना है। इसमें सेटिंग का ऑप्शन आता है, यहाँ पे लिखा रहता है कि एक मिनट के अंदर आपको कितना फ्लूइड, कितनी मेडिसिन मरीज को देनी होती है, ठीक है। It is use for giving the fluid and medicine in fix amount and fix time. इसका फ्लूइड का इस्तेमाल, इसका मशीन का इस्तेमाल फ्लूइड और दवाई को निश्चित मात्रा में देने के लिए किया, उपयोग में लिया जाता है। एक फिक्स अमाउंट में, एक निश्चित मात्रा में मरीज को देने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, कितने समय में कितना फ्लूइड देना है इसके लिए हम लोग इस मशीन का इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ता हूँ, सेम इन्फ्यूज़न ही है बट ये सिरिंज इन्फ्यूजन है। इसमें क्या होता है गाइस, आप डायग्राम देख सकते हो, यहाँ पे एक सिरिंज लगा दी जाती है और उस सिरिंज को दबाने की जो प्रोसेस है वो यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिकली सेट कर सकते हैं। जैसे कि रेट 60 एम एल पर आवर लिखा हुआ है, ठीक है, 5 एम एल, जैसे कि 5 एम एल एक घंटे में 5 एम एल ही जाना चाहिए, तो यहाँ पे हम लोग सेट कर देते हैं, ठीक है। It is use for giving small amount of fluid. अगर यदि हमें कम मात्रा में फ्लूइड देना है तो हम लोग सिरिंज का इस्तेमाल, और ज़्यादा मात्रा में यदि देना है तो हम लोग पीछे हमने जो एक और Infusion pump पड़ा था उसका इस्तेमाल करते हैं। और Syringe infusion pump का इस्तेमाल कब करते हैं, जब हमको फ्लूइड थोड़ा कम मात्रा में फ्लूइड देना होता है तब हम इस मशीन का इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें सेटिंग रहती है पाँच एम एल पर आवर, कितना एम एल आपको कितने मिनट में देना होता है ये फिक्स किया जा सकता है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है। नेक्स्ट बढ़ता हूँ, colour Doppler machine. Colour Doppler machine क्या होती है? It is machine which is use to detection of blood flow and direction in vessels. यानी कि हमारी वेसल्स के अंदर जो ब्लड फ्लो होता है ना गाइस, उस ब्लड फ्लो को किस साइड में फ्लो हो रहा है और कितनी मात्रा में फ्लो हो रहा है, ये देखने के लिए Color Doppler का इस्तेमाल किया जाता है। यह एक ऐसी मशीन होती है जिसकी सहायता से वेसल्स के अंदर उपस्थित रक्त का प्रवाह एवं उसका रास्ता, किस रास्ते में किस डायरेक्शन में ब्लड फ्लो हो रहा है और कितनी मात्रा में फ्लो हो रहा है, इस चीज़ को देखने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है वो होता है हमारा Color Doppler. देख सकते हो आप लोग यहाँ पे। नेक्स्ट इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
नेक्स्ट हमारा था एबीजी। एबीजी का फुल फॉर्म याद रखना, बहुत बार पूछा जाता है, आर्टेरियल ब्लड गैसेस, ठीक है। आर्टेरियल ब्लड गैसेस यानी कि हमारी आर्टरी यानी कि जो धमनियां है उसके अंदर कितनी ऑक्सीजन है, कितनी कार्बन डाइऑक्साइड है, इसका लेवल देखने के लिए किया जाता है। It is use for detection of level of gases in artery blood, धमनियों के अंदर उपस्थित ब्लड के अंदर देखने के लिए धमनियों के रक्त में कितनी गैसेस उपस्थित है इस मशीन की सहायता से पता लगाया। यहाँ पे इंजेक्शन होता है, इंजेक्शन में आर्टेरियल ब्लड जो कि हम यहाँ से कलेक्ट करते निकाला और इस इंजेक्शन को यहाँ पे फिक्स कर देते हैं, ये ब्लड ले लेता है और रिपोर्टिंग हमको यहाँ पे दे देता है, ठीक है। ये भी कुछ इंपॉर्टेंट है, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट आता हमारा DVT, deep vein thrombosis pumps, ठीक है। डीप वेन थ्रोम्बोसिस पंप क्या होता है, देखो डीपीटी का मतलब थ्रोम्बोसिस क्या होता है, आपने किसी म-, अ, व्यक्ति का पैर देखे उसमें बड़ी-बड़ी जो नसें एकदम बाहर निकल गई, उसमें ब्लड जमा हुआ, डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो गया। थ्रोम्बोसिस मतलब ब्लड जम रहा, तो बाहर नसें निकल गई, तो उसको कंप्रेस करने के लिए, ठीक करने के लिए एक मशीन का यूज़ करते हैं। देखो इसको ऐसे पैर में लगा दिया जाता है और यहाँ से सेट कर दी जाती है, इसकी चाल कितने में करना है, कैसे करना है, तो वो ऐसे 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 कंप्रेस करता है पैरों को, ठीक है, कंप्रेस करता है, वाइब्रेट करता है, ठीक है। It is a leg compression machine, पाँव की कंप्रेशन मशीन होती है। Is use to deep vein thrombosis condition, ठीक है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस कंडीशन में यूज होती है। इस मशीन की सहायता से डीप वेन थ्रोम्बोसिस को ठीक। अब डीप वेन थ्रोम्बोसिस क्या होता है ये मैंने आपको समझा दिया है, इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो हमारी थी सक्शन मशीन। सक्शन मशीन क्या होती है, this machine use to clean airway. हमारे गले में यदि कोई ब्लड जम गया है, यदि ब्लड है, यदि कोई स्पूटम है, यदि कोई अदर फ्लूइड है, यदि कोई पस है, तो उसको हमको क्लीन करने के लिए, हवा के रास्ते को क्लीन करने के लिए हम लोग सक्शन मशीन का इस्तेमाल करते। कुछ इस तरह की मशीन हमको दिखाई देती है, ठीक है। हालांकि अब इलेक्ट्रिक सक्शन मशीन भी आने लगी है, ठीक है। सक्शन मशीन की सहायता से, हालांकि ये भी होती इलेक्ट्रिक है पर वो कम्प्लीटली इलेक्ट्रॉनिक आने लगी है आजकल। कुछ अलग तरह की जो मैंने डायग्राम दी है ना, ये पुरानी, अ, सक्शन मशीन है, अभी जो मशीनें यूज़ हो रही है कुछ और एडवांस है वो, ठीक है। क्लियर हुआ। नेक्स्ट जो हमारा आता है मल्टी पैरामीटर। ये जो आपने हॉस्पिटल्स के अंदर बहुत सारी जगह देखा होगा मल्टी पैरामीटर, इस तरह का एक portable T T T T T T क्या साउंड आती है वो दिखाई देता है। This instrument use for detection of different parameter. Different parameter क्या मतलब होता है, इस मशीन की सहायता से शरीर की कई गतिविधियां देखी जा सकती है। जैसे कि हम लोग एस पी ओ टू भी इसी मशीन में देख सकते हैं, ब्लड का प्रेशर, रक्तदाब कितना है, बीपी कितना है, वो भी हम लोग इसमें देख सकते हैं। रेस्पायरेशन, यदि उसकी धड़कन कितनी हो रही है, कैसे हो रही है, हार्ट बीट हम धड़कन हम उसकी देख सकते हैं, ठीक है। देखो ये बीपी बताया वन ट्वेंटी बाई एटी, ठीक है। यहाँ पे एस पी ओ टू बताया गया है इसमें, ठीक है। यहाँ पे ECG 60 बताया हो, इसमें बहुत सारी आप चीज़ें देख सकते हो। ईसीजी भी आप इसमें देख सकते हो, ब्लड का प्रेशर भी, एस पी ओ टू भी देख सकते हो, बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, इसलिए इसे मल्टी पैरामीटर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है बाईपेप। बाईपेप का फुल फॉर्म बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और कोविड में बहुत यूज हुआ है। Bi level position airway pressure, ठीक है, ये क्या होता है? It is use to maintaining breathing pattern of patient. कोई मरीज है धड़कन सांस लेना भूल जाता है, ठीक है, कैसे सांस लेनी है, ठीक से सांस नहीं ले पाता है, ये क्या होता है, इमरजेंसी कंडीशन होती है, ठीक है, तब हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसमें मरीज की श्वसन को नियंत्रण करने के लिए, जैसे कि रेस्पिरेशन को मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। It is use in COPD. देखो बहुत सारी बीमारियों में यूज करते हैं, पर सीओपीडी मेन होती है। COPD chronic obstructive pulmonary disease हो जाती है, मरीज को पल्मोनरी में डिसीज प्रॉब्लम होती है तब इसका इस्तेमाल किया जाए। और भी बहुत सारी कंडीशन हो सकती है, ब्रीथिंग पैटर्न बिगड़ जाता है तब ये आपको पोर्ट ये दिख रहा है, इसको मुंह पे फिक्स कर दिया जाता है, प्रॉपर एयर, एयर पैक रहता है और इधर से हवा आती है, ठीक है, रेस्पिरेशन हवा आती है फिर जाती है, हवा आती है फिर जाती है, ठीक है, तो उससे हमारा ब्रीथिंग पैटर्न बना रहता है। नेक्स्ट, ठीक है, जल्दी से आप लोग इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। And thank you for watching your Indian medical lecture. एक बार मेरे कहने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने से पहले एक बार मेरे चैनल को जाओ देखो, यदि आपके काम की चीज़ मिलती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कोई भी नहीं जाएगा। Thank you for watching आपका अपना Indian Medical Lecture.